बाथरूम के वेस्ट पानी के लिए, किचन वेस्ट पानी के लिए कौन सी जाली अपने को यूज़ करना चाहिए? जी हाँ, नमस्कार, मैं Hemraj menariya और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। चैनल पर आप पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि बिल्डिंग मटेरियल की बहुत महत्वपूर्ण जानकारी आपको इस चैनल पर हमेशा मिलती रहेगी। आज बात करेंगे अपन कंक्रीट जाली के बारे में। वेस्ट पानी के लिए आपने देखा होगा आपके मकान में भी, मकान अगर बनाया है तो आपको किचन में और बाथरूम में वेस्ट पानी के लिए जाली लगानी पड़ती है। जाली जैसा आप देख रहे हैं मेरे सामने, पूरी डिटेल से बात करेंगे आज। ये नॉर्मल जाली है दोनों। ये देखिए तीन इंच में भी, ढाई इंच में भी आती है, तीन इंच में आती है, चार इंच में आती है, पाँच इंच में आती है और छः बाई छः की आती है। राउंड आती है, स्क्वायर आती है, दोनों आती है। इस प्रकार का होल भी आता है और ये इस प्रकार की जाली भी आती है। ये होल वाली बोलते हैं, इससे अपन प्लेन बोलते हैं। मार्केट में मात्र ये तीस रुपये से पैंतीस रुपये में आपको उपलब्ध मिल जाएगी स्टील की जाली। ये नॉर्मल जाली है जहाँ पहले लगती थी, लेकिन अब समय के साथ बदला है तो कंक्रीट जाल कंक्रीट जाली आने लगी। अब उसके बेनिफिट क्या है, उसके क्या नुकसान, उसके बारे में आज बात करेंगे। कंक्रीट जाली आज सबसे ज़्यादा यूज़ होती है। उसका प्रमुख कारण, आप बाथरूम में हो, किचन में हो, जब भी आप इस प्रकार की अगर जाली लगाते हैं तो फिर हो सकता है कि आपका जो कुछ भी कचरा है वो इन छेद से पाइप के अंदर चला जाता है और हो सकता है कि पाइप आपका चौकअप हो जाए और कुछ समय के बाद पाइप बंद हो जाए, पानी जाना बंद हो जाती है, फिर बदबू आने लगती है, तो काफ़ी सारी आपको परेशानी का सामना करना पड़ता है। तो उसके लिए आपको इस प्रकार के कंक्रीट जाली का उपयोग करना होगा। ये देख सकते हैं आप, अब इस प्रकार की नीचे इसका कटोरनुमा आकार है, जहां आपका जो भी कोई वेस्ट मटेरियल होगा यहाँ पे आके जमा हो जाएगा और फिर अपन इसको खोल के ऊपर से अपन निकाल सकते हैं। ये देख सकते कैसे खोलते हैं आप, देखिए आप इसे निकाल सकते हो इस प्रकार की जाली ऊपर वाली निकल गई और बीच में इसका देख सकते हैं आप पूरी कटोरनुमा जो आकार है वो निकल जाता है। वेस्ट जो कोई मटेरियल रहेगा आपका, अगर किचन में अगर आपने कोई बनाया है, कोई भी चीज़ आ गई छोटी मोटी जो, तो इसके अंदर रह जाएगी। आपको इसको बाहर निकालना है, वेस्ट में डाल देना है और वापस आपको लगा कर वापस ये डाल देना है। आपके कभी भी पाइप चौकअप नहीं होगा। ये आपको राउंड में भी मिलेगी, स्क्वायर में मिलेगी और जिस प्रकार की साइज चाहोगे पाँच इंच छः इंच उसमें भी उपलब्ध मिलेगी। ये कंक्रीट जाली थी। अब वाइकिंग में भी इस प्रकार की जाली आती है। ये बाथरूम में आप बहुत ज़्यादा यूज़ होती है। सिस्टम आप देख लीजिए, जब पानी निकलेगा तब ये जाली अपने आप खुल जाएगी। ये देखिए नीचे से जब ऊपर से पानी आएगा तो पानी का दबाव यहाँ पर लगेगा और ये जाली ऑटोमेटिक खुल जाएगी नीचे से, और जैसे पानी ख़त्म हुआ वापस ये बंद हो जाएगी। ये इसलिए लगाते हैं कि आपको बाथरूम में बदबू का आना, बिल्कुल भी आपको बदबू नहीं आएगी, क्योंकि जब जाली ही पूरी पैक हो जाएगी पाइप को तो बदबू बिल्कुल नहीं आएगी। और जैसे अपन नहाते हैं, कोई साबुन का हो, फिर कहीं ख़राब पेड़ अपन अंदर लेके जाते हैं, मिट्टी के लेके जाते हैं, तो उसके अंदर किसी प्रकार का फिर कचरा न जाए, इसके लिए अंदर सेफ्टी भी दे रखी है। तो जब भी आप आप मकान बनाते हो तो कंक्रीट वाली जाली लगाएं। इस प्रकार की कंक्रीट जाली आपने देखा होगा, वेस्ट पाइप में कभी कंक्रीट आ जाते हैं, कभी मैंने तो इस जगह पे भी देखा है जहाँ चूहे भी आ जाते हैं बाथरूम के पाइप में, जीव कौन सा भी और अन्य प्रकार की वस्तु उसके अंदर न रह जाए, इसलिए कंक्रीट की जाली लगाएं आप। आपका जो पाइप की जो लाइन है वो व्यवस्थित रहेगी, सुरक्षित रहेगी, लंबे समय तक सुरक्षित रहेगी। अब ये कंक्रीट जाली की रेट की बात करें तो 135, 140, 150, 200 अलग अलग रेट में मार्केट में उपलब्ध मिलेगी। जैसा वाइकिंग के आप देख सकते हैं ये आठ सौ नब्बे रुपये की प्राइस है, ये एम आर पी से दस परसेंट लेस रहती है। और जो एक जो नॉन ब्रांड है वो एस एस की जाली रहती है, वो आपको डेढ़ सौ रुपये, दो सौ रुपये, सवा दो सौ रुपये के बीच उपलब्ध मिलेगी। इसमें भी आपको होल वाली और प्लेन दोनों मिलेगी। साइज की मैंने आपको बता ही दिया है, तो आप ज़रूर कंक्रीट जाली लगाएं और अपने पाइप की सेफ्टी बनाए रखें और बाथरूम के पाइप को चौकअप होने से भी बचाएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक करें। चैनल पर आप पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।